डिफेंस एस्पिरेंट आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है डिफेंस एस्पिरेंट के लिए। जो मेडिकल टेस्ट आपका आई का मेडिकल टेस्ट होता है, उसमें आपका क्या क्या चेक होता है, कितनी कितनी आप छूट ले सकते हैं, उसके बाद मिनिमम आई रिक्वायर्ड क्या होता है और कैन वी वेयर ग्लासेस, क्या हम चश्मा पहन सकते हैं, इसके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे। बहुत ज़्यादा एस्पिरेंट को इसमें डाउट रहता है। उसके बाद एक ये वाला बोर्ड आता है, आप हमेशा देखा होगा, इसके बारे में ना सबको कन्फ्यूजन रहता है। कन्फ्यूजन तो ये भी होता है कि साला सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन क्या है, six by six, six by twelve किसका है। हम तो आर्मी में भर्ती होने के बाद भी नहीं पता चला था, लेकिन अभी सारी चीज़ हमें क्लियर पता है कि क्या क्या आता है। बहुत सारे कमेंट्स भी आए थे, थैंक यू सो मच. आप ऐसे कमेंट्स करते हैं, कमेंट करते रहिए, बहुत अच्छा लगता है आपकी कमेंट्स, आप जब भी अप्रिशिएट करते हैं वीडियोस को देख के, थैंक यू. और कमेंट करते रहिए। हमारा एक टेलीग्राम चैनल भी है, आपको पता है, आर्मी सर ऑफिशियल, ज्वाइन करिए उसको, कुछ दिन में वो बंद हो जाएगा, फिर उसी स्टूडेंट्स को हम पढ़ाएंगे। साथ में आप मेंबरशिप का भी प्लान ले सकते हैं, बहुत छोटा सा अमाउंट है, जबकि हम इंस्टेंट आपको वहाँ पर मदद करते हैं टीम के साथ। साथ में अगर आप चैनल में नया है, लगता है यूज़फुल है, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहले मैं इसको चार्ट को आपको समझाना चाहूँगा, अगर ये नहीं समझाऊंगा ना आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। पहले ये चार्ट को समझो एस्पिरेंट, ये आपके सामने चार्ट है, इसको ध्यान से समझना। ये समझने के बाद आपको आई टेस्ट में किसी की वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप किसी को भी समझा सकते हो, आपकी कोई भी अगर बहन भाई है समझा सकते हो, ठीक है। देखिए ये सिक्स बाई सिक्स है, six by eight, six by nine, कितने कितने होता है पहले दिखा देता हूँ। Six by twelve, six by fifteen, six by twenty, six by thirty, six by sixty. इसका मतलब क्या है, देखिए ये है नॉर्मल आई, ठीक है, एक नॉर्मल आई, जो लाइक मैं नॉर्मल हूँ, ठीक है, ये नॉर्मल आई है, ठीक है, और ये आंखों की प्रॉब्लम वाला स्टूडेंट है, समझ गए। आपकी आई टेस्ट कैसे होता है, आपको क्या छः मीटर की दूरी पर खड़ा कर दिया जाता है, और छः मीटर दूरी पर यहाँ पर, जैसे मान लीजिए आप यहाँ खड़े हैं और यहाँ पर आपकी जो आर्मी एएमसी की डॉक्टर है या फिर नर्सिंग असिस्टेंट कोई भी है, तो छः मीटर में आपकी एक आंखें बंद कर दिया जाता है और आपको पढ़ने के लिए बोला जाता है। फिर दूसरी आंखें बंद कर दिया जाता है, आपको पढ़ने के लिए बोला जाता है, ठीक है। वहाँ पर जिसकी छः बाई छः है, ये चार्ट आपने देखा होगा अमूमन वो लेते हुए, अभी पिक्चर में भी दिखाया था ना, ये वाला चार्ट छोटा कर लेता हूँ, चलो दिख गया ये चार्ट, थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है, ओके। तो सिक्स बाई सिक्स जिसका है ना, ये वाला लाइन वो इजीली पढ़ लेगा। जिसका आंख सिक्स बाई एट, यानी एक आंख उसका सिक्स बाई सिक्स है और एक आंखों में सिक्स बाई एट है, ठीक है, तो ये वाला लेटर वो पढ़ लेगा। सिक्स बाई नाइन मतलब एक आंख है सिक्स बाई सिक्स है और दूसरी आंख उसकी सिक्स बाई नाइन, यानी थोड़ा सा नॉर्मल मतलब ख़राब है उसकी सिक्स बाई नाइन। ये जैसे जैसे बढ़ते जाता है ना, इसका मतलब ये आपकी आंखें बहुत ख़राब है। जिसका सिक्स बाई सिक्स जीरो है उसकी आंखें तो बहुत ज़्यादा ख़राब है, ठीक है, वो तो कभी सिलेक्शन ले ही नहीं सकता डिफेंस वगैरह में। तो उसके बाद सिक्स बाई ट्वेल्व सेम है, मतलब एक आंख सिक्स बाई सिक्स और six by twelve. Six by six मतलब आपकी आंखें बहुत अच्छा है, और सिक्स बाई एट का मतलब थोड़ी ख़राब है, ये और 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 ख़राब है, ये पूरा ख़राब है, ठीक है। इसके बाद तो मतलब कोई मतलब ही नहीं डिफेंस के बारे में सोचने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो आंखें हैं ना आपका, एक तो सिक्स बाई सिक्स और ये सिक्स बाई नाइन, ये दोनों कंसिडर किया जाता है Army Navy और Airforce की भर्ती में। यानी अगर एक आंख आपकी सिक्स बाई सिक्स है, दूसरी सिक्स बाई नाइन है, इसको यह क्या करते हैं, करेक्टेबल लेंसेज लगा के या फिर ग्लास लगा के आप सिक्स बाई सिक्स ला सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपकी जो आंखों में एक्चुअली क्या है, सिक्स बाई नाइन है, लेकिन पहनने के बाद वो क्या हो जाएगा, सिक्स बाई सिक्स हो जाएगा आपका। तो यहाँ तक तो आपको अलाउड है, ये लेटर, इतनी छोटी छोटी लेटर आपको पढ़ने के लिए अलाउड है, मतलब यहाँ तक तो आप फिट हो। लेकिन यहाँ से सिक्स बाई ट्वेल्व कभी कभी कंसीडर करते हैं, ये डिपेंड करता है प्रोस्पेक्ट के ऊपर, उस नोटिफिकेशन में क्या लिखा है। कभी कभी मैं सिक्स बाई नाइन से आज तक ज़्यादा देखा नहीं दोस्तों, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, सिक्स बाई नाइन से। तो सिक्स बाई ट्वेल्व भी कभी कभी होता है, एन डी ए वगैरह से जो आते हैं उनकी थोड़ा ज़्यादा ही रहता है, तो उनकी थोड़ा फिट कर देते हैं, जैसे six by fifteen, twenty, thirty, sixty, मतलब सिक्सटी समझ रहे हो। अगर मैं छः मीटर से ना, ये अगर मेरा आंखें नॉर्मल है, मैं छः मीटर से देख रहा हूँ, ठीक है, वो जो सिक्सटी है ना, जी सिक्सटी है, उसको इतना बड़ा चीज़ें दिखाई देगा, तब जाके उसको दिखाई देगा। मतलब मैं ये जो डी लिखा है ना छोटा सा, ये छः मीटर से मैं देख सकता हूँ, लेकिन अगर ये डी जाके इतना बड़ा होगा ना, जितना बड़ा इस फिगर में, तब जाके जिसकी आंखें ख़राब होगा, सिक्स बाई सिक्स जीरो का, उसको दिखाई देगा, तब तक नहीं दिखाई देगा। तो इतना बड़ा कहाँ डिफेंस में बहुत सारी चीज़ें होता है यार, फायरिंग वगैरह होता है, तो यहाँ पर तो रिजेक्शन, परमानेंट रिजेक्शन का कारण है, ठीक है। तो ये जो सिक्स बाई नाइन है, तभी ये यहाँ पर एक ग्रीन मार्क दिया है, ठीक है, यहाँ तक तो आपको फिट माना जाता है, करेक्टेबल करके लेंसेज या फिर ग्लासेस लगा के। बहुत सारे एस्पिरेंट का सवाल आता है, क्या हम ग्लासेस पहन सकते हैं या फिर लेंसेज लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्या हम ऑपरेशन करवा सकते हैं? बिल्कुल करवा सकते हैं, आप ऑपरेशन करवा सकते हैं। उसका जो आगे आगे बढ़ते जाएंगे आपको समझ में आएगा। अभी आते हैं हमारा जो आई में ना तीन चार चीज़ें होता है, जैसे नज़दीक से देखना, कलर ब्लाइंडनेस, दूर से नहीं दिखना, ये चीज़ें अभी हम डिस्कशन करते हैं। उससे पहले वीडियो को नहीं लाइक किया तो प्लीज़ एक कर दीजिए, आगे बढ़ते हैं। अभी जो स्क्रीन के सामने आपका है वो है मायोपिया। किसी किसी को ना दूर का चीज़ नहीं दिखता है, ठीक है, दूर का चीज़ बहुत धुंधला दिखता है। तो ये अगर मायोपिया आपको है तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, आप लेंसेज या फिर चश्मा पहन सकते हैं। जो एक्सीड का जो होता है ना minus two point five D, यानी इतना से ज़्यादा नहीं होना चाहिए आप चश्मा पहनने के बाद भी, ठीक है। ये जो आपका लिखा है ना माइनस कितना है, two point five D, two point five D, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर चश्मा पहनने के बाद भी इससे ज़्यादा हो रहा है तब तो फिर आप रिजेक्ट है, आप भर्ती नहीं हो सकते भाई, सीधी सी बात है, ठीक है। लेकिन अगर आपको इसके अंदर है तो आप बिल्कुल इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आप मेडिकली फिट माना जाओगे। आ गया जो आपको दूर का चीज़, सॉरी नज़दीक का चीज़ आपको नहीं दिख रहा है, यानी हाइपरमेट्रोपिया, यानी हाइपरमेट्रोपिया आपको है, अगर वो आप चश्मा लगाने के बाद, इलाज करने के बाद, लेंसेज लगाने के बाद exceed plus three point five D से ज़्यादा हो रहा है तो आप भर्ती नहीं दे सकते, आप परमानेंट रिजेक्शन हो जाओगे, टेम्पररी रिजेक्शन नहीं मिलेगा ना अपील करने के लिए मिलेगा। तो आपका जो भी करेक्ट होने के बाद अगर ये डिजीज़ आपको है तो प्लस थ्री पॉइंट फाइव डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए लेंसेज या फिर चश्मा यूज़ करने के बाद। अगर ये यूज़ करने के बाद भी आपकी आंखें बहुत ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा ख़राब है तो आप कभी भी फौज में नहीं जा सकते, तो आप छोड़ दीजिए, आप सिविल सर्विस की प्रिपरेशन करिए, वहाँ पर आंखों में काफ़ी ज़्यादा छूट है। मेरे साथ एक राजस्थान की लड़की थी, उनके भी मैसेज आया था, उनको राजस्थान पुलिस में भर्ती होना था, तो उनकी आँखों सिक्स बाई सिक्स ज़ीरो है यार, उनकी आँखें सिक्स बाई सिक्स ज़ीरो है और वो भर्ती किसकी, राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे थे। तो कुछ का कोई मतलब है? कोई मतलब नहीं। मैंने उनको मना किया कि करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप सिविल सर्विस की प्रिपरेशन करिए, यूपीएससी वगैरह, वहाँ पर छूट काफ़ी मिल जाता है आपको, plus four point five five तक मिल जाता है। तो ये तो आपको नहीं हो सकता है, एसआई वगैरह आप नहीं दे सकते, ठीक है। तो सिक्स बाई सिक्स ज़ीरो आपको समझा है कितनी बड़े लेटर है और जो नॉर्मल आई में देख रहा है कितनी छोटी लेटर है, दोनों को आँखों को मतलब देखो कितनी डिफरेंस है, कहाँ से भर्ती होगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम तीसरी जो डिजीज़ होता है आँखों में मेनली होता है रिजेक्शन का, वो होता है कलर ब्लाइंडनेस। इन्हें नहीं, आँखों में आपको कलर सही से नहीं दिख रहा है, मतलब मान लीजिए रेड कलर है वो आपको कुछ वाइट कलर सा दिख रहा है, यानी आपको कलर ब्लाइंडनेस है। कलर ब्लाइंडनेस कैसे चेक होता है? कलर ब्लाइंडनेस का एक बुक है, किताब है और एक वीडियो भी हमने डिटेल में बना के रखा है आई साइट के ऊपर। वहाँ पर मैंने बिल्कुल कलर ब्लाइंडनेस का बुक लगा आपको समझाया। वहाँ पर ऐसे कलर, बहुत सारे कलर होंगे ऐसे, लाइक ये देखो ऐसे हो गया, उसके बीच में कुछ लिखा होगा, ए लिखा होगा, ट्वेंटी नाइन लिखा होगा, कुछ भी होगा, ठीक है। ऐसे डट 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 करके बहुत सारे कलर्स होंगे, ऐसे डट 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 करके उसके बीच में कुछ भी लिखा, आर लिख दिया होगा, ठीक है, नो करके लिख दिया होगा। तो उसको क्या आपको नज़दीक से दिखाएंगे, आपके साथ ही खड़ा होकर आपको दिखाएंगे। आपने क्या करना है, उसको देखना है, ठीक से पढ़ना है। ये नहीं कि हड़बड़ी में कुछ भी बोल रहे हो फिर बोल रहे हो सर ट्वेंटी नाइन, नहीं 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 सर बारह, नहीं नहीं सर आठ। आराम से देखिए, दो तीन सेकंड का टाइम लीजिए और फिर बताइए उनको, ठीक है। आपको तीन सेकंड का टाइम होता है वहाँ पर, ठीक है, दो से तीन सेकंड, ज़्यादा नहीं है। आप देखिए उसको, हाँ परफेक्ट आठ, सर आठ है, बस कॉन्फिडेंस के साथ बताइए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कोई मार नहीं रहा है, पीट नहीं रहा है, ठीक है। और ये जो वीडियो है दोनों के लिए, लड़की और लड़कों के लिए, दोनों के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर क्या करोगे, ये कलर ब्लाइंडनेस अगर आपको है तो आप इसमें ठीक कर सकते हैं, डॉक्टर की ट्रीटमेंट लेके पहले से ठीक कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप एक बार चेक कर लीजिए, जो बुक्स आता है नेट में भी मिल जाएगा, टेलीग्राम में बोलोगे तो वो भी डाल दूंगा आपको, तीन चार ऐसे डाल दूंगा फोटोज़, आप पढ़ लेना। पढ़ लेना मतलब आपको कलर ब्लाइंडनेस नहीं है, आप क्लियर हो जाओगे, ठीक है। तो ये तीन चार रीज़न है आपकी जो आंखों का रिजेक्शन का कारण है। इसके बारे में अगर आपको डिटेल्स में कहीं छूट गया कोई चीज़ है या फिर मैंने छोड़ दिया, आपको कुछ जानना है तो नीचे कमेंट कर लेना। बाकी वीडियो को लाइक और कैसा लगा वीडियो कमेंट्स पे बताना। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, जय हिंद।